हम बात कर रहे हैं आज बेंगाबाद पक्रण छेत्र के घुठिया गाउं से जी हाँ आज हम आप समों को ऐसे दास्ता में दिखाने जा रहे हैं जो लोग यूँ के जगुता के अभाव में या गरीबी के अभाव में या अंजान की वज़े से या परतिनिदियों की लापरवाही के वज़े से लोगों को भुगतना पढ़ रहा है अंजान. जी हम बात कर रहे हैं बेंगाबाद के घुटिया गाउं के जे इनका क्या नाम है ये अब के पती का तिरवेरी राना उनके घर आज हम लोग यहां पहुचे हुए हैं बता दे कि इनके घर में सभी विकलांग है सभी दिब्यांग है लेकिन इनको कोई भी सरकार के दुआरा अ उसी महिला से बात करते हैं कि आखिर सच क्या है आखिर बात क्या अच्छा तो इन लोग को कुछ मिल रहा है कहां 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 कहीं गये थे कि मिला से ज़िए और शदिफिकेट बना हुआ है यह विकलांग है और यह वी इनका पुत्र है वो बोल नहीं सकता है एक जो इनका बे बेटी है दिब्यांग है और इनकी जो मा है ये भी दिब्यांग है लेकिन अब तक कोई भी सरकारी लाफ इन लोगों को नहीं मिल पाया है देख सकते हैं इनका तुटा हुआ आसियाना तुटा हुआ इस घर में रहकर के गुजर बसर कर अपनी जिंदगी को जीवन आपन कर र पतादीकारी है ताकि इनको पैंसन मिल सके अब देखना यह है कि पैंसन इनको कब तक मिलता है फिरहाल जगनात हमारा नाम है लोगों को जगाना हमारा काम है बताना हमारा काम है हमने अपने तरफ से कर दिया है अब देखना यह है कि परतिनेदी कब जागते हैं पतादीकार है तो बोलेगा जै हो जै हिन सत्मे जैते बंदे मातरम ठैंक यू